पर जब इस आएने में देखने वाली एक जिद हो, जिद जीतने की, जिद अपने जख्मों को अपनी ताकत बनाने की, तब इस जिद से बनती है इंडियन फुटबॉल टीम की कैप्टिन आशा लटा स्वागत है आपका हमारे शो दर राइसिंग स्टोरी में फुटबॉल टीम की कैप्टिन है आप, यहां तक का सफर आसान तो हुआ नहीं होगा, फुटबॉल के बारे में हम जरूर बात करेंगे लेकिन आपकी फैमिली के बारे में जानना चाहते है मुझे इंवाइट करने के लिए और मेरा फुटबॉल जर्नी सेयर करने का मोका देने के लिए हम लोग पांस बहन है और एक बाई है और मेरा मम्मी है और पापा नहीं है और दादी और दादू है आप जॉइन फैमिली में रहते हैं जी जी फुटबॉल का चिसका कैसे लगा आपको जब मैं सब्वेंट क्लास में पड़ी थी तब हमेशा बोईस का फुटबॉल का तीम होता था इसलिए मैंने हम लोग ने तीसर्स को बोला था कि हमेशा बोईस का तीम क्यू है गल्स का त तो उन्होंने दो तीम डिवाइट करके बनाया था और मैंस भी रोग हो गया था और पिनाल्टी सुट आउट में रिजन डिसाइड करना था तो मैंने पिनाल्टी भी मारा था और मेरे तीम जिट गए थे उस वक्त आपको इस थेल के बारे में जानकारी थी कि कैसे खेलना ह है टेक्निक लिए जानकारी तो बिल्कुल नहीं थे क्योंकि मुझे मैंने कभी TV में भी नहीं देखा था कि football professional game है और professional बन सकते है क्योंकि मैं Just boys की team देके मुझे खेलने का मन कर रहा था इसलिए मैंने उस team बनाने के लिए teacher को बोला था तो उस game के पेले कुछ प्रैक्टिस कोई आपके जो फिजिकल एडुकेशन टीचर्स है या स्पोर्ट्स फैकल्टी उन्होंने अपको बताया था कि ऐसे खेलना है गेम क्या करना है गोल कैसे करना है कुछ भी नहीं पता था मुझे और तीसर ने भी नहीं बोला था वहां पर एक रेफरी है हमारे लोकेल का अंकल ह टो उन्होंने बताया था कि score कैसे करना है और अचुली penalty shootout था तो उसमे कैसे war क्या हुआ था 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 यह भी नहीं हुआ था था अपलोका defense आप था अ कहां लिख था था खेल पता नहीं उस ताम कौन सी पोशिशन खेल रहे है जो जो बोल है उसमें हम लोग पूरा 22 प्लेयर वही पे पुरा बोल के पड़े थे, लेकिन गोल हुआ ने, finally penalty shootout जिसमें आपने penalty मारा, you scored it, so you felt good, obviously yes, that was the turning point, professionally आपने football खेलने का सोच लिया, तो उसके लिए अपने किया क्या पर? जो मेंज जितने के बाद नेक्स दिन से हम प्रैक्टिस करने लगे मैं और वहापर एंपर बोध कि थेम था उनके साथ में प्रैक्टिस में जाएथे तैंट पूुचने लगे कि अग्फोफन पूचिन के बाद कहा जाते हैं सामको पूरा गयाब हो जाते गएसे तो मैं Bowl amino could को और उस ताइम की क्यो जा रहे हो और पराई करना चाहिए और फुटबोल खेल के क्या मिलेगा फिर भी मैंने बहुत बार रिक्वेस किया था उनको कि मुझे खेलना है इस्तार्टिंग में बहुत मार खाया मैं प्राक्टिस की बाद मम्मी में को बहुत डाटने लगती है और म मुझे मारने लग जाते हैं तो बात में मेरे अंकल ने मम्मी को बोला था रिक्विस किया था कि उनको खेलने दो जो भी पैसे का या कुछ भी प्रबलम होगा हम साथ में मिलके हेल्प करेंगे उसकी बाद मम्मी थोड़ा मानने लगे कि चलो ठीक है तो इनिशली मम्मी का मेरे अंकल मेरे पापा का भाई वो मेरा सपोर्ट करते थे उननोंने मेरा इस्टर जर्शी और फुटबल सभ खरिद के मुझे दिया ता तो अभी तक वो मेरे सपोर्ट ही करते रहा हैं तो आपको अपना फुट्बाल जर्शी सथ इस बत्,"शी तौ जर्शी सथी में programme है उस और अंकल जी उसके बाद का सफर आपका कैसा रहा उसके बाद में दो साल तक वहा पर कि गर की पास जो क्लब है वहाँ पर खेल रहे थे उसके बाद दो साल की बाद मैं 2008 में दूसरा क्लब में मैंने ट्रांसफर लिया था जो अभी नेशनल टीम का जो एसिस्टेंट कोस है चा मतलब एक महीना दो महीना की बाद फिर घर पर आ जाते हैं कभी-कभी और उसी साल में 2008 में मुझे अंडर सवेंटीन नेशने खेलने का मोगा मिला अपने क्लब फुटबॉल खेला आपको मोगा भी मिल लेकिन जो आपकी तयारी थी वहां तक पहुचने की वह कैसी रही आप में बारे में भी नहीं पता था तो 2008 में मैंने क्लब सिफ करने के बाद मुझे पता चला की एजे मिट विल कितना मेहनत करना पड़ता है कितना बागना और कितना टेकनिकली कितना उनके अंदर कितना लेवल होना चाहिए तो वहां पर चाहुआ मैंने मेरे को सब चीज सिखा तो उसी से मेरा फुटबोल जर्नी स्टार्ट हुआ है आपने जब डिसाइड कर लिया था 13 साल के उमरे कि आपको फुटबॉल खेलना है तो वो ट्रेनिंग आप कैसे करती थी कहां जाते थी आप गर की पास में ग्राउंड है वहां पर जाती थी मैं बोईस की साथ खेलती तbilट भी तो बोईस की साथ खेलने से मुझे जल्दी डिबलब करने का वहां नहीं तो मैं गर्ल्स की साथ खिलते रहते तो इतना फिजिकली इतना फिट नहीं होता तो मेरा सबसे बेस ताइम था कि मैंने स्टार्टिंग में बोईस की साथ सुरू किया तो यज जब आपने आपको दूर जाना पड़ता था मनीपूर में ही थी फुटबॉल अर्टेनिंग आदेमी यहं आपको दूर जाना पड़ता था mm मेरे गर से 40 minईOME का र cathartal चैह ड्रैवल करते एंग गणर फिर्टर होने के बाटी एक शोने के बाद यस लिए बहुत प्रोब्लम हора था तो उन्होंने हम लोग मेरे घर की पास से तीन चार लड़किया थे तो उनकी साथ हम पांसे लोग हम साथ में वहाँ पे रहते थे ते इवेंचुली आपने इंडिया को रिप्रेजेंट किया तो क्या आपकी एज थी और वो आप तक न्यूस कैसे पहुची आप नैशनल टीम क से लिए सिलेक्ट हो गए हैं अंडर 17 में मुझे कोलब किया था तो मैं बहुत खुसी थी बहुत एक्साइटेड हुआ था कि बहुत मेहनत करने के बाद ही हर कोई प्लेयर मिलता है वो अपोचिनीटी और मैंने भी बहुत मेहनत किया और जो मेरे को बताया था कि क्लब का में कि तेरे को पेपर देख लो और तेरे नाम आया है तो मैं पेपर देखा तो मेरे नाम था उसमें और मैं बहुत एक्साइटेट था आपकी फर्स मैच यादगार हो गए आपके लिए इंटरनाशनल इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे थे आप तो किसके अगेंस्ट यूर कहां थी चाइनिस ताइपई के साथ था मलेसिया में अफसी अंदर 17 क्वालिफाई रहां तो आपने जो फर्स इंटरनाशनल मैच ख साथ प्लेयर एक साथ खेलने का मोका भी मिला था तो हमारी जो टीम है नौत इस्ट में तो एक डिलिजन माना जाता है फुटबॉल को आप जैसे बोल रहे हैं कि साथ लोग एक साथ खेल रहे थे तो अल्मोस्स 70-80% टीम तो मनिपूर की हो गई नौत इस्ट की हो गई तो ज आपकी जो डेबियू उप मैच हुई थी उसके पारे मैच बिताएंगे आपकी कैसा हुट मैच रहा क्या स्कोर हुआ अपने कौन से पोजिशन पर खेली थी? अश्कोर 2-1 था और हम लोग हर गए थे और मैच डिफेंडर कहल रहे थी उस्ताइएंगे बुरा लगा ड़गा ड़गा थी हार गए तो लगा कि वो क्वालिफाइ करेगा तो हम लोग सेकेंड राउंड क्वालिफाइ करना था तो वो मैच भी हर गया इसलिए टिम में खेला था तो इंडिया में हुआता नाभी मुंभाइ में को तो दो मेत्क क्याल घूचेण फास में अखर गे थे और सेकेंड मैस मैं हम लोग वांजिरोच गिए और वो स्कोर मैंने कि या था फ्रीकिक में प्रीर के थीज़ा तो यद् मैं बहुत खुछ थी यह हो गई आपकी इंटरनेशनल मैचे कोई ऐसी मैच जो आपको यादगार रहे कभी क्राउड आया कभी ग्राउंड पे ज्यादा अप लोगों को आदत है एक खाली स्टेडियम में खेलने की साभ चेंपेंशिप इस ताल में अमर्स में हमारा जो सेमी फाइनल मेस बंगलादेश की साथ था रही कहा हो रहा ता मैचेंपल में नेपल में तो नेपाल का क्राउट बहुत जादा है वहा पर चेंपेंशिप कि हम लोग फुरा स्तड़ें में नहीं कहिल रहे थे मुझा एक ग्राउन्ट की की बहुत पास थे बहुत चिला एक छोड और नेपल के जो कर अपर तुछ पूरा बंगलादेस की सपोर्ट में थे वह क्यों नेपल के करा कि डाय पांड्यास कोई पोरा बंगलादेस की तो इसलिए उन्होंने पूरा बंगलादेश में सपोर्ट किया था मेश तो हम लोग जिद गए थे और फाइनल नेपल किसा था तो फाइनल में मुझे जो लाइन अप कर रहे थे में को बहुत परेसान हो थे क्योंकि इतना क्राओद इतना चिला रहे थे और मेरा जो अपनी होम टीम को वो सपोर्ट कर रहे हैं और मेरा तीम मैं सारे यंग्स्तर थे वो लोग ब्लेंग में दो सेनियर प्लेयर थे मैं और एक जो गोल किपर है अधिती चौहान हम दोनों ही थे थे प्लेयर तीम की लिए तो मेरे को बहुत गवराद जयसे हो रहा था कि क्या होगा मेरे जूर फ्लेयर खेल पाऊँगी कि नहीं खेल पाऊंगी तो रफ्री लाइन अप पेश सकल देए युझ इसे पूस्ने लगे कि वह इतना नर्बस क्यु हो अगे है तो मैंने बोला मुझे ऐसे लग रहा है कि मेरे बच्चे खेल पाऊंगे कि नहीं पाऊंगे तो फिर हम लोग ने 3-1 में में जिता था तो अपने जो जुनियर्स है आपके बच्चे लोग उनको क्या बोला मैंने उनको एक ही चीज बोला था उन लोग अंदर 13 से इंडिया ती को सपोर्ट कर रहे हैं तो उनको ध्यान मत दो अपने गेम में फोकस करो यह चीज तो मैंने बोल दिया पर मेरे को ऐसे लग रहा था कि क्या होगा उन्होंने ऐसे खेल के दिखाया तो मुझे बहुत खुश हुआ था कि हम लोग जिस दिन रित्यार भी हो भी गया तो हमारे तो यंग स्थर है वो अराम से एक इंडिया टीम को लेके जाएंगे फुशर में आप एक टीम में बड़ी एल्डर सिस्ट की तरह है अगर कभी कोई चोट लग जाते किसी को ऑन दर फील तो आपका रियाक्शन कैसे रहता है कितनी पुशसिव है उनके बारे में उनके बारे की क्या हुआ है कुछा जाती है की क्या हुआ है तो फीजो मेरे को बोलता है कि यार मुझे तो देख्यों का थे कंज तूरा साइध ह Ellis olde ati me वितने के बाद सब लोग बहुत एकसाइट हो बहुत खुछ हो जाते हैं गाना जला के बटनस करना सुरू हो जाते है और सबसे एक यंग प्लेयर है पंजाब की बनिषागर के अंपनुको पहले बिए बनाचने के लिए बिए और जो सुरू हो जाते है तो पर कि बार्स दानस को आप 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 नचती है कौन से म्यूजिक पे डान्स होता है, पंजाबी तो पंजाबी पे करेंगे गाना भी पहुत बज्जते है और आपको समझ में आती पंजाबी? नहीं आपको पता है आपका जो नाम है, इंडिया की दो दिगगज इंडिया की तो आपको नाम बना है, तो आपका नाम रखा किसने है आशा लटा? साहत, मेरे मम्मी नहीं रखा है वो और आप सिंग में कैसे है, आशा जी जैसे है के लटा जी जैसे है बिलकुल नहीं दुनों, रखना तो बनता है आशा lata, कोई पी सौंग आपके हिसाब कियो हरान हूं मैं.. तेरी मासुम सवालोँ से.. परे सान हूं मैं.. तैंक यू.. यू थित की तो मैं.. और किसके साथ आपको वख़ग वक्त विस्तान अच्छा लगता है उपनी टेम मेंसे? चार लोग यदा हो करता है मैं जो चैनिया Layer hai एक अधिती चोहान और एक मिसेल लगु बुटिया करके एक सिकिन के और मैं हम चारो बहुत क्लोस रहते हैं चारो में से सबसे जादा मस्ती कौन करते हैं तीनों बहुत जादा मस्ती करते हैं पर मैं उन तीनों को कंट्रोल करने के लिए बीस में रहते हैं अगर आशालता फुटबॉलर नहीं होती हैं तो क्या होती हैं? अच्योली मुझे लो परना मुझे बहुत पसंद है लोग क्या बात है लोग मैं भी लोग कर रहू है और होप कि मैं ग्राइडवेट हो जाओ सो पिछले देड़ दो साल में काफी सारा इंप्रूव्मेंट हुआ है विमेंस फुटबॉल को लेके लिए में सो ग्रास्फूट लेड़ पर और क्या करना चाहिए कि और आगे फुटबॉल को बढ़ावा मेले मेरे हिसाब से जो क्लब से इंडिया में जितना वी फुटबॉल का तो उन लोग अपना ग्रास्फूट लेबेल में थोड़ा फोकस करेगा तो बैटर रहेगा नेक्स यर अंदर 17 वालकप इंडिया होस कर रहे है तो मेरे तरफ से आप सभी को रिक्वेस्टे की अंदर 17 विमन्स तीम को सपोर्ट कीजिए और वो इतना कम एज में वो लोग इंडिया रिपरजिन करने जा रहे है तो आप लोग का सपोर्ट की बहुत जरूरी है अभी से अब जरूरी है अच्छा प्लेयर बन सकता है अश्लत है 2018 में आपको कैप्टन से मिली 2018-19 में विमन्स फुट्बोलर ऑफ द यर AIFF के द्वारा और फिर AFC का 2019 में नॉमिनेशिन मिला कैसा लगता है इतने इज़त और शोरत मिलके जब मेरे को फुट्बोलर ऑफ दिया था तो पमेरे को भी बार नके झालेगा कि मुझे रचिंगा जही पार्ट पहली भार को फुट दिया गया था और उसके पहले कोई में रचाधा है और यह नोगोई मिलने भी थु controllers अरे नुगे चली वार्ख बना मेरे को बहुत जादा और खुछ थी कि बहुत excited भी था कि पहले बार इंडिया का एक प्लेयर एक प्लेयर एक प्लेयर के लिए अफसी एवाड के लिए नुमिने किया गया था एक रेक्ष्ट है एक परेंस को अपने बच्छों को सपोर्ट करना चाहिए एक परेंस कचपोड़ और उनकी ब्लेस बहुत इंपोर्टन था एक फरफेंस प्लेयर बनने के लिए आपके फ्रेंस और फैंस क्फर्फमेंस के लिए हुछ ऑपने एक यूरेंस कर टेंपके ँद पेड़ने कि अप्लेयर ने पाढ़ने के लिए ऑड इसने बनने के लिए स्ट्रेंड और कंडिशनिंग और स्ट्रेंडिनिंग में बहुत फोकस करना पड़ता है चली, एक और सवाल बिखते हैं First of all, congratulations for reaching this far in Indian football I would like to know what are the sacrifices that you had to make to reach this far in Indian football बहुत अच्छा सवाल है बस पन से भी हम पुरा टाइम निकाल के करते हो और जीम में या गर पे ताइम मिला तो मैं पुरा 45 मिली या वान आवर का सेशन स्ट्रेंग और स्ट्रेंशिंग सेशन करते हैं Next question The question from my side is that who irritates you most in the team? इस अबसे इरिटेट अधिती सवान है मेरे लिए क्या क्रती है वो आप इतना इरिटेट हो वो भात हशी मजा करते और मेरे को बहुत तंग करते रहता है एक तो वो पर गौल के पर है मेरे लिए वोकोु यह करो और उनको आगे जाने की वोलो पीसे लेकар आओ यहो। अे रआ ही वोड़ी लाओ वह दोलो कि फोवागी करते है लग की लड़ायगी कर ले जाए जाने की तो पूचारे का बाल खीछ ले ले प्रवु ए अपके, 2014, 2015 में मेरा नीपे इंजरी हुआ था, ACL और MCL में तो उस ताइम मुझे ऐसे फिल हुआ था कि मैं दुबारा नहीं खेल पाऊंगी बहुत ही करियर ठ्रेटनिंग निजरी होती है उस ताइम बहुत मोटिवेट किया था उन्होंने और मेरा जो जोब कर रहे हुआ पर वहाँ पर कोई फीज़ नहीं थे और पूरा तंका जिम नहीं था वहाँ उनकी पिक पाफॉमेंस करके एक क्लिनिक है तो वहाँ पмовर दिया था कि तुम यहाँ पर आके रियाब कर सकते मेरे साथ मेरा इंजरी की बाद जब मैं दुबारा नेस्निन टीम में खेल पाया तो वो सब चीजे उनकी वज़े से हुआ था खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से उच बता तेरी रजा क्या है आशालता की कहानी को देखके लगता है कि आजकल हम फिजूल में ही छोटी-छोटी चीजों को लेके मायूस हो जाते हैं जिंदगी में पाने को बहुत कुछ है पर जरूरत है तो सिफ इक जितना है झालता है